Hello, welcome to Ken Studies. Learn English words में हम सीरीज नंबर नाइन देखेंगे, यानी 81 से लेकर के वर्ड नंबर 90 तक। फर्स्ट है इंडिक्टमेंट। इंडिक्टमेंट नाउन है, इसका मतलब है अ फॉर्मल चार्ज और accusation of a serious crime, prosecution, charge, imputation, plaint, complaint, यानी कि अभियोग या कलंक। देखो, अभियोग एक फॉर्मल शब्द है और कलंक इन द सेंस की जैसे इनफॉर्मल जो हम सोसाइटी में एज ए यूज करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है एब्स्टीमियस। एब्स्टीमियस एडजेक्टिव है, यानी कि indulging only very moderately in something, especially food and drink, Spartan, sober, abstinent, यानी कि ना जो कम, जैसे आज के डेट में मान के चलो कि बहुत लोगों को प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा है, जो लोअर फैमिली के हैं वो प्रॉपर डाइट नहीं ले पा रहे हैं due to lack of resources और due to close of market, तो वो एक तरह से संयमी या स्वल्पाहारी, ठीक है, कि कम से भी जो मिला वो उसी से काम चला लेना। वो जो कहते हैं ना कि कभी घी घना, कभी थोड़ा चना, कभी वो भी मना, तो जो मिला वो उसी से कम से काम चला लिए। नेक्स्ट प्रोबिटी। प्रोबिटी नाउन है, इसका मतलब है the quality of having a strong moral principles, honesty and decency, ईमानदारी। जैसे आप जो सिविल सर्विसेज का प्रिपरेशन कर रहे हो, आइदर यूपीएससी का या फिर स्टेट पीसीएस का, तो आपका प्रोबिटी इन गवर्नमेंट सर्विसेज वो आपको आता है। नेक्स्ट डेंटी, ये एडजेक्टिव यानी डेलिकेटली स्मॉल एंड प्रेटी, यानी सुंदर, खूबसूरत। Next 85 number garish, adjective obtrusive, obtrusively bright and showy, lurid, यानी कि आपका भड़कीला, चमकदार। जो होता है ना कि कलर जो एक कहते हैं ना कि नॉर्मल सा कलर है, सोबर कलर है, प्रोफेशनल टाइप का। जैसे आप इंटरव्यू वगैरह में जाओगे तो वो होता है कि आप ऐसे भड़कीले और चमकदार कपड़े पहन करके नहीं जाओगे, लाइट शेड में आपके होने चाहिए। नेक्स्ट आपका है 86 नंबर इनोकुअस, एडजेक्टिव है, नोट हार्मफुल और ऑफेंसिव, इसका मतलब अहानिकर या नुकसान न पहुंचाने वाला, कि जिससे कोई नुकसान ना हो, चाहे वो जैसे हो भी सकता है, जैसे एनिमल बींग्स हो सकता है, कोई ऑब्जेक्ट हो सकता है, कुछ और चीजें हो सकती है।
या पर्सन हो सकता है। नेक्स्ट एब्ज्यूर एब्ज्यूर वर्ब है, यानी solemnly renounce a belief cause or claim relinquish forsake forgo reject give up यानी कि त्यागना, कोई भी चीज़ को या तो जैसे ना कभी कभी वस्तु को भी त्याग करना या आइडिया क्लेम कुछ चीज़ें हैं कि हम क्लेम कर रहे हैं कि ये प्रॉपर्टी हमारी है, या फिर कोई बिलीफ कि हम इसी बिलीफ पे अडिग हैं, आप उस चीज़ का त्याग कर रहे हैं। नेक्स्ट है इक्वानिमिटी इक्वानिमिटी नाउन है, इसका मतलब calmness and composure specially in a difficult situation यानी कि जो बुरे वक्त आते हैं, जब कठिन समय समय आता है, उस समय में आप किस ढंग से शांत अपने को रख सकते हैं ताकि देखो उससे क्या होती है, समस्या का समाधान नहीं हो जाता, लेकिन आप उस चीज़ों को बेटर कोप अप करने में वो मदद मिलता है। नेक्स्ट है पॉन्ड्रस पॉन्ड्रस एडजेक्टिव है, इसका मतलब slow and clumsy because of great weight यानी कि कष्टकारक या बोझल, जैसे आपको बोझा डाल दिया गया, कुछ एक्स्ट्रा लोड डाल दिया गया, चाहे वो पढ़ाई का हो या किसी और चीज़ का हो। नेक्स्ट है नाल्ड, ये इसका प्रोनाउंसिएशन जी साइलेंट होता है तो नाल्ड तो नाल्ड एडजेक्टिव है, knobbly rough and twisted specially with age, यानी कि ऐठा हुआ या ग्रंथि युक्त जो है, जैसे ना कि विद टाइम पासेस, जैसे जो होता है ह्यूमन बीइंग का जो कुछ जो होता है ट्विस्ट हो जाता है बॉडी का पार्ट, और ये वो टाइट हो जाता है, ऐंठ जाता है, मुड़ जाता है, तो वो होता है, ठीक है। तो ये आज के टेन वर्ड्स हो गए, तो टोटल हमारे नाइन्टी कंप्लीट हो गए। I hope you enjoy this session. यदि अच्छा लगता है तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे साथ बने रहें।